आप IAS का exam कितनी age तक दे सकते हैं, इसके लिए कुछ सीमा रखी है, और उस सीमा के अंदर ही आप IAS का exam दे सकते हैं, जब उस सीमा को पार कर जाएंगे तो IAS का exam देने का मौका आपको नहीं दिये जाएगा, तो उस सीमा को हम समझते हैं, तो यहाँ पर government ने category के हिसाब से सब आपको अलग-अलग सीमात दी है मतलब age limit रखी है और अगर पहले हम general की बात करें तो यहाँ पर 21 साल से लेकर 32 साल तक general वाले exam दे सकते हैं महीं पर OVC के लिए limit है 21 से 35 मतलब उनको 3 साल की छूट दी जाती है महीं पर HC की बात करें या HD की बात करें तो उनकी लिए जो age limit की बात है वो कही गई है 21 से लेकर 37 की बीच में मतलब उनको 5 साल की छूट दी जाती है तो इस परकार से आप जिस काटेगरी में आते हैं उसी इसाब से अपना target बना के चलें कि मेरी age अभी क्या हो गई है मेरे पास कितना time है और उसी साब से अपनी त्यारी करें